पब्लिक बुलाओ, जिसको नाचना है नचाओ, मेरे साथ शर्त लगाओ, ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ, चलो ये करके दिखाओ।
Don't waste your time, अब सुन लो तुम मेरी बात, कहाँ ढूंढोगे इस शहर में क्लब तो।
तो आ गए आप, कैसे हो भैया? जैसे कि आपको पता हो पुराने दिन तो अब गए जब आप अपनी गर्लफ्रेंड को फ्री कॉलिंग से लोरी सुना के सुला दिया करते थे। अब नहीं हो पाएगा। Airtel, वोडा, Jio, मत Jio, सब पर अब फ्री कॉल नहीं है। आपको कॉल करने के पैसे देने होंगे सभी पे। Airtel और वोडा ने तो पहले अपने नए प्लान लॉन्च कर दिए थे, उसके बारे में मैंने वीडियो बनाई है, अगर है फालतू टाइम तो देख लेना। और Jio ने भी अब अपने प्लान लॉन्च कर दिए जो कि 6 दिसंबर की रात से लागू हो जाएंगे। और इन्होंने भी अपने प्लान 42% बढ़ा दिए हैं। एक महीने का अलग है, 2 महीने का अलग है, 3 महीने का अलग है। जैसा कि आप देखो 449 का जो प्लान है वो 555 रुपए का पड़ेगा। यहाँ एक महीने के 3 प्लान है, 2 महीने के 3 प्लान है, साल भर का भी प्लान है। तो सभी के रेट 42% बढ़ गए हैं और सभी में आपको कुछ हजार मिनट, 2000 मिनट या 3000 मिनट आपको फ्री मिल रही है कि आप दूसरे नेटवर्क पर इतने मिनट तक कॉल कर सकते हो। और सेम नेटवर्क पे, जैसे कि आप Airtel to Airtel, Voda to Voda, Jio to Jio, Jio to landline, pipeline, जो भी आप कॉल करते हो सेम नेटवर्क पे वो तो है फ्री, लेकिन अदर नेटवर्क के आपको चार्जेस लगेंगे। Jio की खास बात ये हुई कि ये 300% एक्स्ट्रा बेनिफिट दे रहा है, Jio टीवी वगैरह ये सब दे रहा है, तो ये थोड़े एक्स्ट्रा बेनिफिट है। तो ऐसे में अगर आप चाहते हो कि यार ये एक्स्ट्रा चार्ज हमारे लिए बहुत ज़्यादा है, तो Jio ने अभी फिलहाल में एक प्लान निकाल रखा है 1776 रुपये वाला, 444 रुपये वाला जो रिचार्ज एक ही साथ कर रहे हैं। तो इस वक्त जो बेनिफिट मिल रहे हैं वो आपको एंड तक मिलते रहेंगे, इतने डेज के लिए मिलते रहेंगे। तो आपके जो बढ़े हुए प्राइस का इफेक्ट आपको नहीं पड़ेगा यदि आप ऐसा चाहते हो तो। अब सवाल ये उठता है कि सभी ने जब रेट बढ़ा दिए तो अब कौन सा टेलीकॉम ऑपरेटर लें। देखो यार, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि देखो रेट तो सबके बढ़ गए हैं, कॉल भी सबकी ऑलमोस्ट सेम है। अब आपके यहाँ जिसके नेटवर्क ज्यादा बेहतर आते हैं आप उसको प्रेफर करो। 10, 20, 50 रुपए सस्ते होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। आपके यहाँ नेटवर्क आएंगे, नेटवर्क का ही तो यूज करोगे। मान लो आपको जूता आता है 7 नंबर का और 5 नंबर वाला बहुत सस्ता मिल रहा है, तो उसमें क्या पौधा उगाओगे क्या? तो भैया पहले तो नेटवर्क को प्रेफर करें, जिसके नेटवर्क आते हैं वो आप रखें, ज्यादा बेहतर है। और आप कहते हो यार तीनों के ही सेम आते हैं, तीनों के ही बहुत बढ़िया आते हैं, तो किसको चुने? तो मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूं कि Jio को प्रेफर कर सकते हो आप, क्योंकि Jio ने पहले भी क्रांति लाई है और वो हमेशा आपको ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट देता आया है। ये आपने भी देखा है, ये मैं भी देख रहा हूं, और फ्यूचर में भी Jio ही आपको ज्यादा अच्छे बेनिफिट दे सकता है, ये ऐसा मुझे लगता है। बाकी आपकी चॉइस है, आप देखो, क्योंकि रेट तो अब सबके बढ़ ही गए हैं। और आजकल नफरत बहुत फैल रही है भाई, क्योंकि नफरत तो बहुत आसानी से बिक जाती है। क्या कह दी कवि ने,
टिंडे ले लो,
और ये क्या कह दी टिंडे वाले ने। इसी बात पे आधी किलो टिंडे दे जा भाई।
टिंडे ले लो।